Ouais ůेbellu ओन्हारा कोश्रियोग हे दिया वहाँ है वात आर्दम मेजर इट्परेंस अंड न मेतल इव्यिसा है तो हम लोग एक तरफ में मैट लिख लेते हैं कि और एक तरफ में हम लोग क्या कर लेंगे नाहें थे यह हमारा मेटल हों गया और दूसरी दरब में हम लोगा बात कर लेंगे नॉन मैटल यह तो अब मैटल क्या होता है मैटल के बीच में रजों क्या होता है लक्टोन के पास टेंडेंसी होता है यह को लूज कर सकता है तो मैंत लाक्ट्रों मैंतल आप टैंडेंसी टू भूज कि लैक्ट्रों मैं अब नॉन मैंटल के बारे में लिखेंगे तो नॉन मैटल के बारे में एलक्ट्रों नॉन मैटल्स है लो टेंदनसी तू यह अब यहां पर मैटल के अपर पास क्या होता है यह यह लूज करने का लूज करने का तक होता है अब दूसरा आप दूसरे की बात करें मेर स्ट्राउंग तरिड्यूसिंग एज सुझी इस्ट्रांग दूसींग ए कि एहूंग दुझिंग रिड्यूसिंग ऑगार्द ज dissism ऑक्सिडाइजिंग एजिंट होता है अब इसका इन फैल्पी जो होता है वो क्या होता है लो इन फैल्पी इस है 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 अग्याइजेशन इन फैन इन फैल्पी इसके अलावा यह लोगर्ट निगेटिविटी होता है मैं इसमें है अब इसका औक्साइड मैटलका उक्साइड वह होगा वह वह थे सीग नेचर का ओगा तो ऐसे कही सारे मैटल और नान मैटल यह तो यह प्रोपर्टी यह अधार पर बहुत सारे हैं जैसे कि मैटल लस्ट्रस होता है यह से नॉन मैटल ना ऐसा कुछ नहीं होता है वहाँ पर कुछ एक्सेप्सेंस जरूट दिखते हैं जैसे ग्रेपाइड ग्रेपाइड नॉन मैटल फोटे हुए भी एलक्रिसिटी प्रेपाइड पर नन मैटल पर फोटेशन आपको समझ में आया होगा स्वाल थैंक यू